बच्चों, आज हमारी पाठ्य पुस्तक वसंत का सातवां अध्याय पापा खो गए पढ़ेंगे। इस नाटक के लेखक हैं श्री विजय तेंदुलकर। इस नाटक में इन्होंने सजीव और निर्जीव पात्रों के माध्यम से बहुत ही रोचक और उद्देश्यपूर्ण कथानक प्रस्तुत किया है। इन्होंने बताया है कि हमारे समाज में कुछ असामाजिक तत्व ऐसे भी हैं जो बच्चों को उठा करके ले जाते हैं और उनसे मनचाहे काम करवाते हैं। इस नाटक में बिजली का खंभा, पेड़, कौवा, पोस्टर पर नाचने वाली लड़की और लेटर बॉक्स के बीच में बहुत ही रोचक संवाद प्रस्तुत किया हुआ है। ये सब मिलकर के एक बच्ची को अपहरणकर्ता से बचाते हैं और उसे घर तक पहुंचाने की पूरी कोशिश करते हैं। तो देखो बच्चों, हम देखते हैं कि इस नाटक में क्या होता है। आप ये कल्पना कीजिए कि आप किसी हॉल में बैठे हैं और इस नाटक का मंचन जो आपके सामने हो रहा है और सभी पात्र जो हैं वो अपनी बातें कहते जा रहे हैं और अपनी बातों के माध्यम से और इस वार्तालाप के माध्यम से वो क्या कहना चाहते हैं हम देखेंगे इस नाटक में। देखो बच्चों, इस नाटक के जो पात्र हैं उनके नाम देखो। बिजली का खंभा, पेड़, लेटर बॉक्स, कौवा, नाचने वाली लड़की और आदमी। अब देखो इनके चित्र भी हैं यहाँ पर। लेटर बॉक्स, ये वो अपहरणकर्ता जो इस छोटी सी बच्ची को उठा करके ले आता है। बिजली का खंभा, एक पोस्टर जिस पर एक नाचने वाली लड़की बनी हुई है, एक कौवा जो बहुत ही बुद्धिमान है और एक वृक्ष। इन सब की आपस में क्या होती है, बातचीत होती है। क्या होती है देखो, अभी दृश्य चल रहा है, आपको पर्दे के पीछे से एक आवाज आएगी जो पीले अक्षरों में जो है ये सब पर्दे के पीछे से बोली जाने वाली बात है और ये पात्र जब खुद अपनी बात बोलेंगे तो इनका आगे नाम लिखा हुआ होगा। तो देखिए, सड़क, रात का समय, समुद्र के सामने फुटपाथ, वहीं पर एक बिजली का खंभा, यानी कि नाटक का जो मंचन किया जा रहा है वहां पर कैसी स्थिति है, वहां क्या-क्या है, उसका वर्णन पर्दे के पीछे से हो रहा है। एक पेड़, एक लेटर बॉक्स, दूसरी ओर धीमे प्रकाश में एक सिनेमा का पोस्टर, पोस्टर पर नाचने की भंगिमा, एक भंगिमा में एक औरत की आकृति यानी नाचने की मुद्रा में। समुद्र से सनसनाती हवा का बहाव, दूर कहीं कुत्तों के भौंकने की आवाज। ये है इस नाटक की भूमिका। अब देखो नाटक शुरू होता है यहाँ से। अब नाटक में खंबा जो है वो क्या बोल रहा है, जम्हाई रोकते हुए यानी उबासी रोकते हुए, उसको उबासी आ रही है। राम राम राम, रात बहुत हो गई। पेड़ कहता है आजकल की रातें कैसी है, जल्दी बीतने में ही नहीं आती। रातें कौन सी लंबी होती है बच्चों? सर्दी की। सर्दी में दिन छोटे होते हैं और रातें लंबी हो जाती है। तो ये आपस में बातें कर रहे हैं कि रातें कितनी लंबी हो गई हैं, बीत ही नहीं रही हैं। खंबा कहता है दिन तो कैसा ना कैसे हड़बड़ी में बीत जाता है पेड़, लेकिन रात को बड़ी बोरियत होती है। बोरियत का मतलब मन न लगना।
दिन में क्या होता है, जैसे लोग आते हैं जाते हैं, छोटे बच्चे उनके आसपास खेलते रहते हैं, तो लोगों के आने जाने से क्या वहाँ रौनक बनी रहती है। लेकिन रात को तो सब लोग अपने घरों में जाके सो जाते हैं, तो रात को ये जगह जो है बहुत ही सूनी हो जाती है। तो पेड़ क्या कहता है, रात को यहाँ पर बड़ी बोरियत होती है, यानी कि यहाँ पर मन ही नहीं लगता। खंबा, तब भी बरसात की रातों से तो ये रातें कहीं अच्छी है। अब खंबा क्या कहता है कि बरसात की जो रातें हैं उन रातों से तो ये रातें कहीं ज़्यादा अच्छी हैं। पेड़ राजा, बरसात की रातों में तो रात भर भीगते रहो, बादलों से आने वाले पानी की मार खाते रहो, तेज हवाओं में भी बल्ब को कसकर पकड़े बराबर एक टांग पर खड़े रहो। अब खंबा क्या कहता है, बारिश में तो क्या है, तेज हवाएं भी चलती है, तूफान भी आता है, पानी बरसता है, तो वो रातें जो है वो तो बड़ी ही भयानक होती है, उसमें तो बड़ी परेशानी होती है, पानी की मार पड़ती है, हवा की मार पड़ती है, और जो बल्ब है उसके गिरने का डर रहता है, तो उस बल्ब को क्या है कस करके पकड़ना पड़ता है, अगर मैं उसको कस के नहीं पकड़ूं तो वो नीचे हवा से गिर जाएगा। बिल्कुल अच्छा नहीं लगता, उस वक्त लगता है इससे तो अच्छा था न होता बिजली के खंबे का जन्म, बल्ब फेंक तब दूर कहीं भाग जाने का जी होता। अब खंबा क्या कहता है कि मेरा खंबे का जन्म नहीं होता तो अच्छा होता, रात भर उस बल्ब को बस पकड़े रहो, मेरा बस चलता तो उस बल्ब को फेंक करके मैं कहीं भाग जाता। आगे देखो, पेड़ कहता है मुझ पर भी एक रात आसमान से गड़गड़ाती बिजली आकर पड़ी थी। पेड़ क्या कहता है कि एक दिन क्या हुआ, तेज तूफान और आंधी का मौसम था और गड़गड़ाती हुई बिजली जो है मुझ पर आकर के गिर गई। अरे बाप रे, वो बिजली थी या आफत? आफत कहते हैं बच्चों मुसीबत, यानी कि बिजली तो आपको पता है कितना वेग से गिरती है और जहां भी गिरती है वहां पर विनाश ही करती है। तो पर, पेड़ पर जब गिरी थी तो पेड़ कहता है कि वह बिजली थी या आफत, याद आते ही अब भी दिल धक धक करने लगता है, यानी उस बात को, उस रात को याद करके भी मुझे डर लगने लगता है। और बिजली जहाँ गिरी थी वहाँ खड्डा कितना गहरा पड़ गया था। खंबे महाराज, अब जब कभी बारिश होती है तो मुझे उस रात की याद हो आती है, अंग थर थर कांपने लगते हैं। थर थर कांपना, डर से कांपना, यानी उस रात को याद कर करके हमारे जो शरीर है उसमें भय दौड़ जाता है, यानी कि डर के मारे हमारे अंग जो है वो कांपने लगते हैं। खंबा, मेरी तबीयत ही लोहे की है जो मैं बीमार नहीं पड़ता। खंबा क्या कहता है, मैं तो लोहे का बना हूँ, मुझे सर्दी जुकाम खांसी कुछ नहीं होता, मैं तो बीमार नहीं होता, वरना कोई भी इस तरह बारिश ठंडी धूप में खड़ा रहे तो ज़रूर बीमार पड़ जाए। यानी एक तक कोई लगातार एक ही जगह पे कई वर्षों तक खड़ा रहे, मेरी जगह कोई और हो तो बीमार पड़ जाए। पड़ जाएगा या नहीं? कितने दिन बीत गए, कितनी रातें, लेकिन मैं बराबर इसी तरह खड़ा हूँ, लंबी ठंडी सांस छोड़कर।
छह, चुंगी की यह नौकरी भी कोई नौकरी है? चुंगी यानी वह कर जो शहर के भीतर आने वाले बाहरी माल पर लगता है। आपने देखा होगा चुंगी नाके बने हुए होते हैं, वहां पर सामान से भरी हुई गाड़ियां आती है और चुंगी वाला कर वहां पर देती है और निकल जाती है। लेकिन वो जो चुंगी का नाका होता है वो उसी जगह पर स्थिर होता है। तो ये कहता है मेरी नौकरी भी कैसी है, चुंगी नाके जैसी हो रखी है, मैं एक ही जगह पे खड़ा हूँ, लोग आते हैं जाते हैं, मेरे आगे से निकल जाते हैं और मेरी जो जगह है वो बदलती ही नहीं है। आगे देखो, पेड़ कहता है अपने पत्तों का कोट पहनकर मुझे सर्दी बारिश या धूप में उतनी तकलीफ नहीं होती, तो भी तुमसे बहुत पहले का खड़ा हूं मैं यहाँ। पेड़ कहता है कि मेरे जो पत्ते हैं इनका कोट पहन करके मैं बारिश और धूप उतनी ही सहन करता हूँ जितना कि तुम करते हो, तो तुमसे तो मैं बहुत पहले का खड़ा हूँ, यानी मेरा जन्म जो है वो तुमसे पहले हुआ था, यही मेरा जन्म हुआ इसी जगह, तब सब कुछ कितना अलग था यहाँ, वहाँ के वे सब ऊंचे ऊंचे घर नहीं थे तब, यह सड़क भी नहीं थी, वह सिनेमा का बड़ा सा पोस्टर और उसमें नाचने वाली औरत भी तब नहीं थी। पेड़ उस समय की बात बता रहा है जब वो उसका जन्म हुआ था, बहुत छोटा था, तब ये सब उसके आसपास नहीं थे, सिर्फ सामने का यह समुद्र था। बहुत अकेलापन महसूस होता था। तुम्हें जब यहाँ लाकर खड़ा किया गया तो सोचा चलो कोई साथी तो मिला, इतना ही सही, लेकिन वो भी कहाँ, तुम शुरू शुरू में मुझसे बोलने को तैयार ही नहीं थे। अब पेड़ किसको कह रहा है? खंबे को कह रहा है कि जब तुम्हें यह नया ला करके लगाया गया तो मैं बहुत ही खुश हुआ, चलो मुझसे बात करने के लिए कोई तो है, लेकिन शुरू शुरू में तुम तो मुझसे बात ही नहीं करते थे। आगे देखो, पेड़ कहता है मैंने बहुत बार कोशिश की पर तुम्हारी अकड़ जहाँ थी वहीं कायम। कायम यानी कि स्थिर, यानी कि तुम तो बिल्कुल अकड़ू थे, एकदम जहाँ थे वहीं खड़े थे, तुम तो बोलने को बिल्कुल भी तैयार नहीं थे। तो तुम्हारी अकड़ जो थी ना वो वैसी की वैसी थी, तुमने बोलने का प्रयास मुझसे किया ही नहीं। बाद में मैंने भी सोच लिया इसकी नाक इतनी ऊंची है तो रहने दो, मैंने भी कभी आवाज नहीं लगाई। हाँ, अपना भी स्वभाव जरा ऐसा ही है। पेड़ कहता है कि जब तुम्हें मेरी गरज नहीं है, तुम्हें मेरे से बोलने की इच्छा नहीं है, तो मैंने भी सोचा कि मैं भी चला करके क्यों बात करूं जब सामने वाले का बात करने का मन ही नहीं है। तो उसने कहा मेरा स्वभाव भी ऐसा ही है। खंबा, और एक दिन जब आंधी पानी में मैं बिल्कुल तुम्हारे ऊपर ही आ पड़ा। पेड़, बाप रे कैसा था वो आंधी पानी का तूफान। अब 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 एकदम से घबराहट में ये शब्द निकला, अरे बाप रे, यानी कि वो तो दृश्य जो था, वो दिन जो था वो बहुत ही खतरनाक तूफान वाला था। और उस दिन तो क्या हुआ था, आंधी पानी में बिल्कुल खंबा जो था वो तेज हवा से पेड़ के ऊपर आकर के गिर पड़ा था। खंबा, तुम खड़े थे इसलिए मैं कुछ संभल गया, हाँ तुमने मुझे ऊपर का ऊपर झेल लिया, यानी पेड़ ने जो है उस खंबे को गिरने नहीं दिया, उसने उसको सहारा दिया।
वह अच्छा हुआ, चाहे तुम खुद काफी जख्मी हो गए, बाद में मेरा गरूर भी झड़ गया। गरूर यानी कि घमंड, यानी खंबे का घमंड था, वो सीधा खड़ा था, वो उससे चला के बात ही नहीं करना चाह रहा था। लेकिन जब तूफान आया और तेज हवा से जब पेड़ के ऊपर ही गिर गया, तब उसको लगा कि मेरा जो गुरूर है, मेरा जो घमंड है वो टूट गया, क्योंकि पेड़ ने उसको सहारा दिया था और अपनी दोस्ती हो गई। उस दिन के बाद से खंबे और पेड़ की क्या हो गई, दोस्ती। आगे देखो बच्चों क्या होता है। पेड़ कहता है, हूँ हवा आज भी बहुत है। ये पेड़ का संवाद है, यानी पेड़ बोल रहा है। अब जो पीले अक्षरों में है, ये पर्दे के पीछे आवा-, पीछे से आवाज आती है, ये इनके संवाद नहीं है। तो क्या आवाज आती है, दोनों चुप, हवा की आवाज, कुत्ते का भौंकना, पोस्टर पर बनी नाचने वाली औरत टेढ़ी हो जाती है, उसके घुंघरू बजते हैं, वह फिर पहले की तरह स्थिर हो जाती है। लेटर बॉक्स किसी दोहे का एक चरण गुनगुनाता है और रुक जाता है। अब लेटर बॉक्स जो है वो कुछ गीत गुनगुना रहा है मन ही मन। कौवा पेड़ के पीछे से झांक करके, कौवे को क्या है, उस गीत की आवाज आई तो पेड़ के पीछे से झांकता है और क्या बोलता है, देखो, काव कौन है जो रात के वक्त इतनी मीठी आवाजें लगाकर मेरी नींद खराब करता है, जरा भर चैन नहीं इन्हें। चैन यानी आराम। अब कौवे की नींद जो है उसके गीत से खराब हो गई, तो वो कहता है कि कौन है जो इतनी रात को ये मीठी आवाजें लगा करके मेरी नींद खराब कर रहा है। लेटर बॉक्स, हम्म मीठी आवाज में नहीं गाएं तो क्या इस कौवे जैसी कर्कश कांव कांव करें। कर्कश यानी कानों को खराब लगने वाली आवाज। कहते हैं ना कोयल की आवाज जो बहुत मीठी होती है और कौवे की आवाज कैसी होती है, कर्कश। इस पर एक संस्कृत में श्लोक भी है बच्चों, आपके शायद छठी क्लास में सुबह शैतानी में होगा। काकः कृष्णः पिकः कृष्ण को भेदो पिक काकयो वसंत काले संप्राप्ते काकः काकः पिकः पिकः। यानी कौवा और कोयल जो है दोनों दिखने में एक जैसे होते हैं और उनकी जो आवाज़ है वो बिल्कुल ही अलग होती है। वसंत ऋतु आती है तब पता चलता है कि ये कोयल है जो मीठी आवाज़ में बोल रही है और ये कौवा है जो कांव कांव कर रहा है। तो कौवे की आवाज़ को कैसा बताया है, कर्कश, यानी कानों को खराब लगने वाली। कौवा जब हमारे घर की छत पर भी आ जाता है, लगातार कांव कांव करता है, हम भी क्या करते हैं, उसको उड़ा देते हैं कि इसकी आवाज़ जो है बहुत ही कानों को चुभ रही है। तो लेटर बॉक्स भी क्या कहता है उस पर ताना मारते हुए कि मीठी आवाज़ में नहीं गाएं तो क्या इस कौवे जैसी कर्कश कांव कांव करें। यानी एक तो इतना अच्छा गीत गा रहा हूँ, ऊपर से ये परेशान और हो रहा है। कहता है जरा भर भी चैन नहीं, यानी कि कौवा जो है वो ये कह रहा है कि मेरी नींद खराब कर दी, जिसकी खुद की आवाज़ इतनी खराब है। पेट में हाथ डालकर एक पत्र निकालता है, धीरे से जीभ को लगाकर खोलता है, उसमें से कागज निकालकर रोशनी में पढ़ने लगता है।
लेटर बॉक्स, यह किसकी चिट्ठी आकर पड़ी है? अब लेटर बॉक्स के अंदर खूब सारी चिट्ठियां होती हैं लोगों की, तो वो क्या करता है, अपने ही पेट में से चिट्ठियां निकालता है और लोगों की चिट्ठियां पढ़ता रहता है। अब एक चिट्ठी उसके हाथ लगी है, उस चिट्ठी के अंदर क्या लिखा है देखो, यह किसकी चिट्ठी आकर पड़ी है? हेडमास्टर। ठीक, क्या कहता है? अब उसको यूं हेडमास्टर की चिट्ठी है, वो क्या कह रहा है मैं पढ़ के देखता हूँ। श्रीमान श्रीयुत गोविंद राव जी, ऊं, ऊं, आपका लड़का परीक्षित पढ़ाई में काफी कमजोर है। अब हेडमास्टर अपने जो छात्र है उस छात्र के पिताजी को पत्र लिखा है उसने, उस पत्र में जो परीक्षित नाम का एक बच्चा है उसकी शिकायत लिखी है, वो पढ़ाई नहीं करता है, क्लास में उसका ध्यान पढ़ाई में बिल्कुल नहीं रहता, इसकी बजाय उसे क्लास से गायब रहकर बंटे खेलना ज़्यादा अच्छा लगता है। बंटे यानी कि कंचे, कंचे देखे होंगे बच्चे आपने, बच्चों आपने कांच के जो रंग बिरंगे होते हैं, छोटे छोटे बच्चे खेलते हैं। तो वो क्या करता है, क्लास छोड़ करके बंटे खेलने के लिए निकल जाता है। आप एक बार खुद आकर मुझसे मिलिए। मिलिए? परीक्षित के पापा हेडमास्टर से मिल भी लेंगे तो क्या हो जाएगा? अब ये कौन सोच रहा है? लेटर बॉक्स। उसको लग रहा है मिल भी लेंगे तो उससे क्या हो जाएगा। स्कूल में बच्चे पढ़े नहीं, क्लास से गायब रहकर बंटे खेलते रहें, इसका क्या मतलब? यानी कि माँ बाप बच्चों को किस लिए भेजते हैं? पढ़ने के लिए, और बच्चे क्या करते हैं, पढ़ाई वाले समय में दूसरे काम करते हैं। तो वो कहता है कि इसका क्या मतलब हुआ? फीस के पैसे क्या फोकट में आते हैं? फोकट यानी कि मुफ्त में। यानी लेटर बॉक्स कहता है कि माँ बाप कितनी मेहनत करके एक एक पैसा जोड़ करके बच्चों के स्कूल की फीस भरते हैं और बच्चे जो हैं वो लापरवाही करते हैं, पढ़ाई नहीं करके दूसरे कामों में ही लगे रहते हैं। सभी पापा लोग ऑफिस में इतना काम करते हैं तब कहीं जाकर मिलते हैं पैसे, उन्हें ये बच्चे फोकट के समझे, यानी बच्चों को क्या पता कितनी मेहनत से पैसे कमाए हुए हैं। आखिर क्यों? छह, मुझे हेडमास्टर होना चाहिए था, इस परीक्षित के होश तब मैं अच्छी तरह ठिकाने लगाता। अब वो लेटर बॉक्स क्या कहता है, मैं हेडमास्टर होता ना तो इसके होश ठिकाने लगा देता, यानी कि इसको कठोर सजा देता। वह पत्र रखकर दूसरा निकालता है, उस पत्र को वो रख देता है और दूसरा पत्र निकालता है। यह किसका है? अब दूसरा पत्र निकाल के क्या कहा उसने, अब यह पत्र जो है वो किसका है? आगे देखो, खंबा, क्यों लाल ताऊ आज किस किस के पत्र चोरी चोरी पढ़ते रहे? अब खंबे ने क्या पूछ लिया कि लाल ताऊ, यानी लाल ताऊ किसके लिए कहा है? लेटर बॉक्स। लेटर बॉक्स का कलर कैसा होता है? लाल रंग का। तो उसको सब मिलकर क्या कहते हैं? लाल ताऊ। कि आज किस किस के पत्र चोरी चोरी पढ़ते रहे। लेटर बॉक्स आश्चर्य से, चोरी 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 किस लिए? सभी चिट्ठियां मेरे ही तो कब्जे में होती हैं। यानी चिट्ठियां किसके अंदर है? लेटर बॉक्स के अंदर ही तो है सारी।
अच्छी तरह रोज रोज पढ़ता हूँ मैं, तो आराम से सारी चिट्ठियां पढ़ता हूँ। पेड़, कब्जे में होने का मतलब यह तो नहीं लाल ताऊ कि लोगों की चिट्ठियां फाड़ फाड़ कर पढ़ते रहो, पोस्ट मास्टर पोस्ट मास्टर को पता चल गया तो, यानी कि पेड़ कहता है कि ये अच्छी बात नहीं है किसी की चिट्ठियां पढ़ना, तो आप ये सब मत किया करो, लोगों की चिट्ठियां फाड़ फाड़ कर आप पढ़ लेते हो, किसी दिन पोस्ट मास्टर को पता चल गया तो क्या होगा। लेटर बॉक्स, चलता है पता तो चल जाने दो, मेरी तरह यहाँ रात दिन बैठकर दिखाएं तब पता चले। परसों वह पोस्टमैन मेरे पेट में से चिट्ठियां निकाल रहा था और मुझे इतनी लंबी जमाई आई कि रोके नहीं रुकी। अब लेटर बॉक्स जो है वो घटना बता रहा है कि परसों क्या हुआ, पोस्टमैन जब आ, मेरा जो दरवाजा होता है छोटा सा चिट्ठियां निकालने का, वो खोल करके चिट्ठियां इकट्ठी कर रहा था, वहां से निकाल रहा था, तो उस वक्त मुझे इतनी लंबी जमाई, जमाई यानी उबासी, कोई नींद से उठता है तो उबासी लेता है ना, यूं अंगड़ाई लेता है, तो उसको इतनी लंबी जमाई आई कि रोके नहीं रुकी, यानी उससे कंट्रोल नहीं हुआ और जमाई ले ली उसने, जमाई लेता है। वह देखता ही रह गया, चिट्ठियों का बंडल बनाकर जल्दी जल्दी चलता बना, यानी पोस्टमैन जो है उसके जमाई से डर गया कि लेटर बॉक्स जो है ये हिल कैसे रहा है, यानी उसको लगा इसके अंदर कोई भूत प्रेत तो नहीं है, ऐसा सोच करके चिट्ठियों का फटाफट उसने बंडल बनाया और जल्दी जल्दी वहां से चलता बना। लेकिन यह लेटर बॉक्स इससे नहीं बोरियत होती एक जगह बैठे बैठे। मैं कहता हूँ चार चिट्ठियां मन बहलाने के लिए पढ़ भी ली तो क्या हो गया, मैं एक जगह खड़ा रहता हूँ तो मैं एक जगह खड़े खड़े बहुत ही बोर हो जाता हूँ, अपने अंदर से चिट्ठियां निकाल कर अगर मैंने एक दो पढ़ भी ली तो इसमें क्या हो गया। आगे देखो, पेड़ कहता है लेकिन चिट्ठी जिसे लिखी गई हो लालताऊ उसे ही पढ़नी चाहिए, वह प्राइवेट होती है। प्राइवेट, प्राइवेट का अर्थ होता है बच्चों निजी। चिट्ठियां जो है आपको पता है एक व्यक्ति दूसरे व्यक्ति को किसी काम से लिखता है, कारणवश लिखता है, या अपनी या कोई अपनी भावनाएं जो है वो उसमें लिखता है। तो पेड़ कहता है कि ये अच्छी बात नहीं है कि आप किसी की चिट्ठियां पढ़ो, क्योंकि ये प्राइवेट होती है, नहीं ये सबकी निजी होती हैं, ये जिसके लिए लिखी गई है उसी को पढ़नी चाहिए। लेटर बॉक्स, मैं कहाँ किसी की चिट्ठी पास रख लेता हूँ, जिसकी होती है उसे मिल ही जाती है। किसी की गुप्त बातें मैं कब बाहर निकलने देता हूँ। गुप्त यानी छिपी हुई बातें, यानी किसी की निजी बातें हैं तो मैं कौन सा जा जा के किसी को बता रहा हूँ, मैं तो पढ़ करके वहीं रख देता हूँ और वही चिट्ठियां लोगों को मिल जाती है जिसको मिलनी होती है। तो मैं कब इन गुप्त बातों को बाहर निकलने देता हूँ, वह मुझ तक ही सीमित रहती हैं, इसलिए तो मुझे अपना बहुत महत्व लगता है। मैं चिट्ठियां पढ़ भी लेता हूँ लेकिन बाहर किसी की बातें नहीं करता हूँ। पेड़, कोई आ रहा लगता है। अब देखो फिर अब क्या दृश्य चल रहा है, उस दृश्य की जो भूमिका है वो देखो। सब चुप हो जाते हैं। पोस्टर पर बनी नाचने वाली का संतुलन फिर से बिगड़ता है। हवा से जब पोस्टर हिलता है तो वो उसका संतुलन जो है वो थोड़ा बिगड़ जाता है। फिर पहले की तरह स्थिर और स्तब्ध हो जाती है। स्तब्ध यानी कि वो जहाँ होती है वहीं वापस स्थिर हो जाती है। तेज हवा की भन बनाहट, भिखारी जैसा एक आदमी आता है, उसके कंधे पर सोई हुई एक लड़की है। अब दृश्य में क्या चल रहा है? रात का अंधेरा है, पोस्टर पर बनी हुई नाचने वाली लड़की जो हवा से वो पोस्टर जैसे हिलता है तो उसका बैलेंस जो है उसको, उसका बैलेंस बिगड़ जाता है और वह वापस अपने आप को उसी मुद्रा में ले आती है। तेज हवा चलती है, भिखारी जैसा एक आदमी आता है, यानी कि भिखारी जैसा दिखने वाला एक आदमी आता है, उसके कंधे पर क्या है? एक सोई हुई लड़की। तो ये जो दृश्य है, इसके बाद क्या होता है वो हम जानेंगे अगले वीडियो में। जिस इसके अभी हमने जो पढ़ा ये भाग एक था, अब भाग दो में हम जानेंगे कि उस भिखारी के कंधे पर जो बच्ची है वो किसकी थी, कहीं वो उसकी बच्ची तो नहीं या कहीं वो चोरी करके तो नहीं लाया। तो ये हम जानेंगे भाग दो में। तब तक के लिए आपसे विदा लेती हूँ, धन्यवाद।